सभी शिक्षक साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। साथियों, इस वीडियो में हम आज निपुण भारत लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए जो हमारी सहज पुस्तिकाएं हैं उनका यूज किस तरह से करेंगे इस बारे में चर्चा करेंगे और आपके साथ इस सहज पुस्तिका को साझा भी करेंगे। इसमें जो सामग्री है वो आपके साथ साझा की जाएगी। तो साथियों, आपको पता है कि मिशन प्रेरणा जो कार्यक्रम था हमारा, उसको अब निपुण भारत कार्यक्रम के अंतर्गत ही शामिल कर दिया गया है। और जो मिशन प्रेरणा वाले लक्ष्य थे उन लक्ष्यों के स्थान पर अब हमें नए निपुण लक्ष्य दे दिए गए हैं और ये लक्ष्य हमें 2026-27 तक प्राप्त करने हैं। 2026-27 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। सबसे अच्छी बात यह है कि अब नई शिक्षा नीति में बाल वाटिका के कंसेप्ट को लाया गया है। बाल वाटिका जो आंगनवाड़ी केंद्र हैं वहाँ पर संचालित होगी और बाल वाटिका में अब जो बच्चा रहेगा वो दो अक्षर वाले शब्द निर्धारित जो सूची रहेगी, मान लीजिए आपके पास शब्दों की एक सूची है जिसमें दो अक्षर वाले शब्द हैं, उनमें से वो बच्चा पांच शब्द, कम से कम पांच शब्द पढ़ लेता है तो ये बहुत बड़ी बात है। पहले तो उसको वर्णमाला बताई जाएगी, जब उसे वर्णमाला आ जाएगी तो वर्णमाला के बाद वो दो अक्षर वाले शब्दों को पढ़ सकता है, कम से कम पांच शब्दों को। तो ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि जब हमारे पास कक्षा एक में बच्चा आता था तो वो कुछ भी नहीं जानता था और फिर उसको बिल्कुल शुरू से, बिल्कुल ग्रा-, ग्राउंड से, बिल्कुल धरातल से लेकर के हमें चलना पड़ता था। पहले उसको वर्णमाला सिखाते थे, फिर उसको शब्दों पर लेकर जाते थे, अमात्रिक शब्द, मात्रिक शब्द, ऐसे ऐसे उसका क्रम बढ़ता था। और इसी तरह से गणित में था, पहले उसको हम संख्याओं का ज्ञान कराएंगे, एक से दस तक की संख्याएं, और इससे पहले हम उसको जो है कुछ घटनाओं को, आकृतियों को, उनको व्यवस्थित करना बताते थे, छोटा बड़ा का ज्ञान बताते थे। जो गणित की, गणित को स्टार्ट करने से पहले जो पूर्ण अवधारणाएं उसको बताई जाती हैं, कुछ शुरुआत का जो उसको समझ दी जाती है, वो सब चीज़ें उसको कराई जाती थी। लेकिन ये सारा काम अब उसका बाल वाटिका में हो जाएगा। इससे बहुत फ़ायदा होगा और इससे उसकी आधारभूत समझ विकसित हो जाएगी। तो हमारे विद्यालयों में मिशन प्रेरणा कार्यक्रम के तहत यह सहज पुस्तिकाएं आई थी, जो प्रत्येक बच्चे के लिए कक्षा के हिसाब से कक्षा एक में भी गणित और हिंदी की दो, और कक्षा दो में भी दो आई थी, और कक्षा तीन के लिए भी दो सहज पुस्तिकाएं आई थी। तो ये इस तरह से सहज पुस्तिकाएं थी। शायद जब तो हमने इनका बहुत अच्छा यूज़ नहीं किया था, लेकिन अब निपुण भारत कार्यक्रम के तहत जो लक्ष्य हमें दिए गए हैं उनको प्राप्त कराने में ये पुस्तिकाएं भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होंगी, बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होंगी। तो ये हमारी कक्षा एक की सहज पुस्तिका है।
इस पुस्तिका का इस्तेमाल भी आपको निपुण भारत कार्यक्रम के तहत जो ये प्रोग्राम चल रहा है, इसमें जो लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं, इन पुस्तिकाओं को भी इस्तेमाल करना है, ताकि इन पुस्तिकाओं की हेल्प भी ली जा सके और हम अपने लक्ष्यों को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी प्राप्त कर सकें। तो ये कक्षा एक की सहज हिंदी की पुस्तिका है। इसके बाद हम कक्षा दो की हिंदी कवर करेंगे, गणित को कवर करेंगे। इस तरह से हम पूरी छः की छः पुस्तकों को कवर करेंगे। तो हम देखते हैं पहले इस सहज पुस्तिका के अंदर क्या है। अगर आपके पास है बहुत अच्छी बात है, आप भी इसको पढ़िए, और अगर नहीं है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो सबसे पहले तो आप देखिए, ये इसका कवर पेज है, सहज पुस्तिका का ये कवर पेज है। इस तरह से ये इसका कवर पेज है। और इसके बाद जब हम इस कवर पेज को खोलते हैं तो ये दिखाई पड़ता है सहज वन कक्षा एक के लिए। फिर इसके बाद अंदर इसमें ये दिया गया है कि इसका संरक्षण किसके अंतर्गत रहा है, श्रीमती रेणुका कुमार आईएएस, ये अपर मुख्य सचिव थी, इनके अंतर्गत इनका संरक्षण चला। निर्देशन श्री विजय किरण आनंद जी आईएएस, जो हमारे महानिदेशक स्कूल शिक्षा, तो इनके अंतर्गत ये इनके निर्देशन में छपी थी। संकल्पना एवं मार्गदर्शन इनका रहा है श्री सत्येंद्र कुमार आईएएस और और जो डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह, इनके संरक्षण में, इनके मार्गदर्शन में इनको छापा गया था। तो काफ़ी जगह से इसमें जो है बहुत सारे सहायक अध्यापक, एआरपी महोदय, इन्होंने भी इस लेखन मंडल में अपना योगदान दिया है। इसको डिज़ाइन करने में, कहानियाँ बनाने में, इसमें कहानियाँ लिखने में बहुत लोगों का इसमें योगदान रहा है। तो ये है इसके अंदर के बाद। फिर आगे इसमें दे रखा है इसकी विषय सूची। तो विषय सूची बहुत काम की है, ये बहुत अच्छी विषय सूची है, इसमें हमें बहुत कुछ बच्चों को सिखाने में मदद मिल जाएगी। शब्द, सबसे पहले इसमें शब्द दे रखे हैं, उसके बाद वाक्यांश हैं, फिर वाक्य हैं। क्योंकि हमारे पास बच्चा अब वर्णमाला तो सीख जाएगा, वर्णमाला के बाद उसको हमें शब्द सिखाने हैं, अमात्रिक शब्द, मात्रिक शब्द, इस तरह से उसको धीरे धीरे लेकर चलना है। शब्द, वाक्यांश हैं, वाक्य हैं। फिर इसके बाद इसमें कुछ कहानियाँ दे रखी हैं, कविताएं भी हैं, कहानियाँ भी हैं। जैसे पार्ट एक इसमें रेलगाड़ी है, पार्ट दो जलेबी है, पार्ट तीन तितली, पार्ट चार है इसमें भालू की चालाकी, फिर पार्ट पाँच है दो चींटियाँ, इसके बाद मेंढक का गाना, भालू और मदारी, शेरू, ये पार्ट आठ है इसमें। पार्ट नौ है पतंग और बकरी, पार्ट नौ है इसमें पतंग और बकरी। पार्ट दस है रीता की गुड़िया, पार्ट ग्यारह है बड़ा गुब्बारा, पार्ट बारह है झूला। इसके बाद इसमें अतिरिक्त पार्ट है ऊंट पर सांप, अतिरिक्त पार्ट है हाथी आया गांव में, राम साई की साइकिल, राम साई की साइकिल, चूहा और हाथी। फिर आगे इसमें चित्रों को देखकर कहानी बनाओ। फिर इसके बाद अंत में दी गई हैं इसमें कुछ पहेलियाँ, बताओ मैं कौन, ये कुछ पहेलियाँ दी गई हैं और इस तरह से ये पुस्तक हमारी पूरी हो रही है।
तो ये जो पार्ट इसके अंदर दिए गए हैं, इनमें से कुछ को हमारे विद्यालयों में पोस्टर के रूप में भेजा गया था। कुछ कहानियाँ थी जिनको हमारे विद्यालयों में जो 102 पोस्टर हमें प्रिंट रिच रिच मटेरियल दिया गया था, उसमें 102 पोस्टर्स थे। कुछ को तो हमने दीवारों पर चिपकाया था और कुछ को अपने विद्यालयों में बच्चों को पढ़ाने के लिए टीएलएम के रूप में इस्तेमाल करने के लिए रखा था। तो इनमें से कुछ कहानियाँ वो थी जो पोस्टर पर छप कर आई हैं और कुछ कहानियाँ इनमें हैं किताब में, लेकिन आप बच्चों को सारी पूरी पूरी किताब पढ़ाइए, बच्चों को पूरी किताब पढ़ाइए, इससे उन्हें और ज़्यादा सीखने में मदद मिलेगी। तो सबसे पहले तो इसमें हम देखते हैं शब्द। ये इसमें शब्द दे रखे हैं, ये दो अक्षर वाले अमात्रिक शब्द हैं। तो इनसे आप बच्चों का परिचय कराइए, जैसे चल, बच्चे आपको, बच्चों को आप पहले अक्षरों को मिलाकर पढ़ाना सिखाइए, क्योंकि उसने अक्षर ज्ञान तो कर लिया है, उसके बाद वो इन अक्षरों को मिला करके शब्द निर्माण करेगा। तो पहले आप दो अक्षर वाले शब्द, तीन अक्षर वाले शब्द, चार अक्षर वाले शब्द, अमात्रिक शब्दों से परिचय कराइए। जब वो अमात्रिक शब्द सीख जाएगा, फिर आप मात्रिक शब्द पर चलिए और फिर उसको मात्रिक शब्द में भी सबसे पहले एक एक मात्रा का ज्ञान कराइए। सबसे पहले अगर उसको आप आ की मात्रा का ज्ञान कराते हैं तो आ की मात्रा के अंदर जो शब्द हैं, जैसे दो अक्षर वाले शब्द ले लीजिए उनमें, और तीन अक्षर वाले शब्द भी ले सकते हैं, इस तरह से परिचय कराइए। तो यहाँ इस सहज पुस्तिका में सबसे पहला जो हमें इन्होंने दिया है, ये शब्दों से परिचय कराने को दिया है। तो आप बच्चों को इन शब्दों से, ये दो अक्षर वाले अमात्रिक शब्द हैं, इनसे परिचय कराइए बच्चों का। इसके।